चंद से जो टूटे कोई सपना, जग सुना सुना लागे, जग सुना सुना। इस दुनिया में सबसे मुश्किल काम यह है कि आप एक फ्रेशर हो, आपके पास कोई एक्सपीरियंस नहीं है और आप मार्केट के अंदर जा रहे हो एक जॉब लेने के लिए। मुझे इंस्टाग्राम पर और वीडियो के कमेंट में बहुत सारे मैसेजेस आते हैं आप लोगों के कि we are fresher, I don't have any experience और मुझे एक जॉब लेनी है, किस तरह से मैं जॉब लूँ, कहाँ पर मैं अप्लाई करूँ, प्लीज़ सर हेल्प कर दो वगैरह वगैरह। तो इस तरह के मैसेजेस मुझे आते रहते हैं। तो मैंने सोचा कि क्यों ना इस पर एक वीडियो बना दूँ, मैं आपको खुद से बता दूँ कि आपको क्या चीज़ करनी है अगर आप एक फ्रेशर हो या कोई जॉब ढूंढ रहे हो। फर्स्ट थिंग मैं आपसे कहना चाहूँगा कि ग्रो योर स्किल्स, अपनी स्किल्स पे काम करो, उसे थोड़ा एनहांस करो। कुछ भी पागलों की तरह मत पढ़ो, गधा मजदूरी करने के लिए गधे ही बहुत है, तो आप क्यों गधा मजदूरी कर रहे हो। तो स्मार्ट वर्क करो और अच्छे से चीज़ों को सीखो। एक नीच, एक कैटेगरी सेलेक्ट करो कि मुझे इसी पर्टिकुलर फील्ड में अपना करियर बनाना है, तो उसको चूज करो और उस पर काम करो, उसके रिलेटेड स्किल्स को। ऐसा बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए कि आपने आज सोचा कि मुझे फ्रंट एंड डेवलपर बनना है और एक हफ्ते बाद सोच रहे हो कि नहीं मुझे तो यार पाइथन सीखना चाहिए, फिर दो हफ्ते बाद सोच रहे हो नहीं यार फिर से मेरे को तो फ्रंट एंड ही सीखना चाहिए। अगर इस तरह से आप कर रहे हो ना तो मुझे नहीं लगता कि आप अपनी लाइफ में ज़्यादा सक्सेसफुल हो पाओगे। तो एक फील्ड चूज करो और उस फील्ड की पूरी कुंडली निकाल लो कि उसके अंदर क्या क्या सीखना पड़ेगा, कैसे जॉब मिलेगी एंड क्या सैलरी है, क्या ग्रोथ है, सारी चीज़ें पढ़ लो। एक ऐसा माइंडसेट बना लो कि मुझे बस इसी से जॉब चाहिए, बाकी चीज़ें गई भाड़ में। तो ये वाला अगर माइंडसेट रखोगे ना आप कि मुझे एक ही चीज़ पे काम करना है, अपना पूरा हंड्रेड परसेंट एक ही चीज़ पे लगा देना है, तो जो चीज़ है ना वो हंड्रेड परसेंट आपको मिल जाएगी, क्योंकि आपका पूरा फोकस, पूरा अटेंशन स्पान एक चीज़ पे लगा है। जब हमारा पूरा हंड्रेड परसेंट किसी एक चीज़ पे लगता है ना तो वो हंड्रेड परसेंट हमको मिलनी ही मिलनी है। तो एक पर्टिकुलर कैटेगरी, एक पर्टिकुलर फील्ड डिसाइड कर लो पहले। सेकेंड थिंग है create your account on Naukri dot com, Internshala and LinkedIn. Naukri dot com पे जाइए, वहां पर आप रजिस्टर कीजिए खुद को, वहां पर अच्छे से अपनी प्रोफाइल लिखिए। सेम आपको इंटर्नशाला पे करना है और सेम आपको लिंक्डइन पे करना है। ये तीनों चीज़ें आपको करनी है। तीसरी चीज़ है मेक अट्रैक्टिव रेज्यूम। मैंने बहुत सारे लोगों के रेज्यूम देखे, आप में से ज़्यादातर लोग मुझे भेजते रहते हैं, इंस्टाग्राम पे भेजते हैं, लिंक्डइन पे भेजते हैं। तो मैं उनके जब रेज्यूम देखता हूँ तो मुझे वो इतने अट्रैक्टिव नहीं लगते हैं, क्योंकि उन्होंने एकदम कचरा भर के रखा है, ब्लैक एंड वाइट रखा है, मतलब एक चीज़ क्लियर नहीं हो रही है कि कहाँ पर स्किल्स है, कहाँ पर एजुकेशन है, एक प्रॉपर सीक्वेंस रहता ही नहीं है। तो पहले अपने रिज्यूम में आपको क्या करना है, एक सीक्वेंस बना के रखना है। देखिए एक कंपनी है ना, कैंडिडेट से क्या डिमांड करती है कि जिस फील्ड के लिए वो हायर कर रही है, जिस फील्ड के लिए वो इंटरव्यू कर रही है, उस पर्टिकुलर फील्ड रिलेटेड आपके अंदर वो स्किल्स है कि नहीं है। कंपनी पहले वही चीज़ देखेगी, जैसे कि फ्रंट एंड डेवलपर के लिए किसी कंपनी ने इंटरव्यू चालू किया है तो फ्रंट एंड के लिए आपको आना चाहिए H T M L, C S S, JavaScript, React J S, Vue, Angular, ये सारी चीज़ें आनी चाहिए। तो कोई एच आर आपकी प्रोफाइल को विजिट करेगी या कि आपका रिज्यूम देखेगी तो वो सबसे पहले यही चीज़ देखेगी कि आपको वो सारी चीज़ें आती है कि नहीं आती है। अब जैसे कि वो फ्रंट एंड डेवलपर के लिए हायर कर रही है और उसके पास रिज्यूम आ जाता है अकाउंट्स का, या सेल्स का, तो वो उसके काम का नहीं है, है ना, नहीं है ना। सेम अगर बैकएंड का भी आ जाता है तो बैकएंड का भी उसके काम का नहीं है, उसको तो H T M L, C S S, JavaScript और रिएक्ट जे एस चाहिए, वो आपके रेज्यूम में दिख नहीं रहा है, तो कैसे सेलेक्ट होगा। तो सबसे पहले अपने रेज्यूम में एक सीक्वेंस बनाओ, स्किल्स को टॉप पे रखो, उसके नीचे एक्सपीरियंस रखो, उसके नीचे प्रोजेक्ट्स रखो, फिर क्वालिफिकेशन रखो, फिर एड्रेस रखो, वगैरह वगैरह। कुछ लोग क्या करते हैं, सबसे पहले अपनी हॉबी लिखते हैं, मुझे ये इंटरेस्ट है, मुझे ये खाना पसंद है, मुझे वो पीना पसंद है, ये सारी फालतू की बकवासें आप ऊपर रख दोगे जो कि किसी काम की है नहीं। और जो इंपॉर्टेंट चीज़ है, जो काम की चीज़ है जिसकी वजह से आपका सिलेक्शन होगा, वो चीज़ें आपने नीचे दबा के रखी है। तो नीचे से निकाल के उसको ऊपर रखो, उसको हाईलाइट करो, तभी तो शॉर्टलिस्ट होगा आपका रिज्यूम। चौथी चीज़ है मेक प्रोजेक्ट। प्रोजेक्ट्स बनाओ। आप प्रोजेक्ट्स नहीं बनाते हो, प्रोजेक्ट जब आप बनाओगे ना, एक तो आपका पोर्टफोलियो स्ट्रांग होगा और दूसरा आपका जो हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस है वो बढ़ेगा, आप चीज़ों को जल्दी से कर पाओगे, आपकी सोचने की शक्ति बढ़ेगी। और जब आप टेक्निकल राउंड में जाओगे तो आप उस चीज़ को फटक करके कर लोगे, क्योंकि आपने प्रोजेक्ट्स बनाए, आपको काम करते करते एक्सपीरियंस होने लग गया पर्टिकुलर कोडिंग का, चीज़ों का। तो प्रोजेक्ट्स बनाओ और उन प्रोजेक्ट्स को गिटहब पे डालो, लाइव कर दो। नेटलीफाई वाले कितने फ्री वाले वो आते हैं होस्टिंग वाले, तो उन पे आप अपने प्रोजेक्ट्स को डाल दो। उसके बाद अगली चीज़ है डेली अप्लाई। आप लोग क्या करते हो, एक दिन जॉब के लिए अप्लाई करते हो, फिर हाथ पे हाथ रख के बैठ जाते हो और फिर मुझे मैसेज करते हो कि मेरी जॉब नहीं लग रही है, मैं पाँच महीने से घर पे बैठा हूँ, मैं अप्लाई करता हूँ पर रिप्लाई नहीं आता है। अरे भाई देखिए, एक बार अप्लाई करने से कुछ नहीं होने वाला है। आप अकेले तो अप्लाई कर नहीं रहे हो, आपके जैसे और भी लोग हैं जो सेम चीज़ के लिए अप्लाई कर रहे हैं, तो आपको उनको कॉम्पीट करना होगा, उनको आपको बीट करना होगा। तो आप हमेशा डेली अप्लाई करो कंपनियों में, कम से कम 10 से 15 कंपनी में रोज आपको एप्लीकेशन सेंड करने, तब जाके एचआर का कॉल आएगा, सिलेक्शन होगा। और ऐसा नहीं है कि एचआर का कॉल आया आप सेलेक्ट हो जाओगे, कितनी बार तो आपको रिजेक्शन मिलेगा, आपको एचआर राउंड में ही बाहर कर देंगे, एचआर ही आपको शॉर्टलिस्ट नहीं करेगी। तो आपको रोज 10 से 15 एप्लीकेशन भेजने हैं नौकरी पे, इंटर्नशाला पे और लिंक्डइन पे, तब जाके आपका कुछ हो सकता है। देखिए आज के टाइम में ना इंटरव्यू निकालना बहुत टफ हो चुका है। जितनी टफ जॉब नहीं है ना उतना टफ इंटरव्यू है, क्योंकि जॉब के अंदर तो कैसे ना कैसे सर्वाइव कर ही लेगा चैट जीपीटी यूज वगैरह कर करके, लेकिन इंटरव्यू क्रैक करना बहुत हार्ड हो चुका है आज के टाइम में। आप यूट्यूब पर वीडियोस देख सकते हो, वहां से पढ़ सकते हो, आप बुक से पढ़ सकते हो। बुक की जो लिंक है ना वो नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, तो उस लिंक पर क्लिक करके आप बुक बाय कर सकते हो, तो वहां से आप पढ़ लो। जब आप मॉक इंटरव्यू लगाओ तो पूरा माहौल इंटरव्यू वाला बना लो, ऐसा लगना चाहिए कि हाँ रियल में आपका इंटरव्यू हो रहा है। अगर आपका कोई फ्रेंड है जो सेम फील्ड की तैयारी कर रहा है तो आप आपस में बैठ जाओ और आपस में क्वेश्चन एक दूसरे से पूछो। उसके बाद लास्ट चीज है लुक मैटर्स। देखिए आपका लुक मैटर करता है कि आप कैसे दिखते हैं। तो जब आप इंटरव्यू के लिए जाओ तो अच्छे से वेल प्रिपेयर्ड होके जाओ, एकदम प्रोफेशनल बन के जाओ। ऐसा नहीं है कि स्लीपर पहन के चल दिए, शर्ट बाहर है, बाल खड़े हैं, लाल पीले करके चले गए, ऐसा बिल्कुल मत करना, आपको देखते भगा देंगे, ठीक है। तो एकदम प्रोफेशनल बन के जाओ, एकदम शर्ट वर्ट इन करके जाओ, जूते वूते पहन के जाओ, एकदम अच्छे से बाल वाल कट करवा के जाओ। तो अगर आप गर्ल्स हो तो गर्ल्स भी अच्छे से जाइए, एकदम कुछ भी पहन के मत जाइए, एकदम प्रोफेशनल बन के जाइए। देखते ही लगना चाहिए कि हाँ बंदा सिंसियर है, एकदम अच्छा दिख रहा है, अच्छे से काम करेगा। अगर हम इसको हायर करते हैं तो पूरा अपना जो काम है वो डेडिकेशन के साथ करेगा, धोखा नहीं देगा। तो थोड़ा बहुत है ना अपना लुक्स पे भी ध्यान दो, बहुत सारे रिजेक्शन लुक्स के ऊपर भी होते हैं, है ना। अगर आपको पता नहीं है तो मैं बता देता हूँ। तो अगर आप कुछ भी पहन के जाओगे ना तो जो आपका इंटरव्यू लेने वाला है ना, वो कैबिन में से देखते मन बना लेगा कि भाई इसको तो लेना ही नहीं है बिल्कुल। तो अच्छे से कपड़े पहन के जाओ, सामने से लगना चाहिए कि हाँ भाई प्रोफेशनल बंदा है, एकदम अच्छा है, सिंसियर है।